नमस्कार दोस्तों, मैं doctor D K Gupta, chairman Felix hospital Noida. आपको बताऊंगा कि आज हमारी माननीय फाइनेंस मिनिस्टर NirmalaSitharaman जी ने बजट पेश किया है और स्वास्थ्य क्षेत्र के लिए बहुत ही अच्छी खुशखबरी है कि उन्होंने स्वास्थ्य क्षेत्र को बहुत ही प्रायोरिटी दी है, बहुत ही ध्यान रखा है। क्योंकि हमारा जो बजट था, जो पिछले साल का बजट था, उसका लगभग 3 गुना बजट कर दिया गया है जो अगली जो फाइनेंशियल ईयर है। ये बहुत ही बड़ा कदम है जिसको हम बहुत सालों से मांग करते रहे हैं कि हेल्थ केयर का बजट बढ़ाना चाहिए। पिछले साल जो लगभग सड़सठ हज़ार करोड़ बजट था उसको बढ़ा के सवा दो लाख two point two three lakh crore कर दिया गया है और उसमें भी पैंतीस हज़ार करोड़ सिर्फ कोविड वैक्सीन के फ्री डिस्ट्रीब्यूशन के लिए रखा गया है। जो जितने भी फ्रंट लाइन वॉरियर्स हैं, जितने भी सीनियर सिटीजन्स हैं, जिनमें जितने भी कोमॉर्बिड पेशेंट्स हैं, उन सबको जो फ्री में वैक्सीन दी जाएगी उसका पूरा ध्यान रखा गया है। इसके अतिरिक्त आत्मनिर्भर भारत बनाने के लिए जो पहले बहुत कम हम लोग खर्चा करते थे, उसमें रिसर्च में जो हम जो कर, कम खर्चा करते थे उसका भी ज़्यादा ध्यान रखा गया। उसके लिए पचास हज़ार करोड़ का अलग एलोकेशन किया गया है कि आर एन डी करने के लिए, रिसर्च एंड डेवलपमेंट करने के लिए, आत्मनिर्भर बनने के लिए, कोविड वैक्सीन जैसी और अन्य वैक्सीन डेवलप करने के लिए, टेक्नोलॉजी में नया डेवलपमेंट लाने के लिए, हेल्थ टेक बनाने के लिए, तो उसके लिए भी अलग से एलोकेशन किया गया है। तो इन सभी चीज़ों को देखते हुए बजट बहुत ही बहुआयामी है, बहुत ही अच्छा है। और ख़ासकर मैं बताऊँगा क्यों किया ऐसा NirmalaSitharaman ने, क्यों हेल्थ केयर पर इतना फोकस किया, उसके बहुत सारे पहलू हैं। हमारा जो हेल्थ सेक्टर है पिछले कई सदियों से अछूता रहा है, इसमें किसी ने ध्यान नहीं दिया है। हम लोग जीडीपी का सिर्फ एक पॉइंट तीन, वन पॉइंट थ्री मतलब सवा परसेंट के आसपास ही खर्च करते थे, जो दुनिया में लगभग सब देशों से कम है। जितनी ब्रिक्स कंट्रीज हैं, चाइना, रशिया, ब्राज़ील, उन वो लोग भी लगभग चार से पाँच परसेंट अपनी जीडीपी का खर्च करते हैं। डब्ल्यू एच ओ भी कहता है कि लगभग हमें अपनी जीडीपी का पाँच परसेंट करना चाहिए था, बट हम लोग सिर्फ एक परसेंट के आसपास खर्च करते थे। इसकी वजह से आप मानोगे नहीं, लेकिन साठ परसेंट भारतीय जो हिंदुस्तानी हैं वो अपनी आउट ऑफ पॉकेट, अपनी पॉकेट से पैसे खर्च करते थे अपना इलाज कराने के लिए। लगभग हर साल साढ़े छः करोड़ लोगों को बिलो पॉवर्टी लाइन, मतलब गरीबी रेखा के नीचे जाना पड़ता था, क्योंकि उनके इतने सारे पैसे खर्च हो जाते थे अपना या अपने परिवारजनों का इलाज कराने के लिए। लगभग सत्तर परसेंट पॉपुलेशन को लगभग सौ किलोमीटर ट्रेवल करना पड़ता है किसी अच्छे हॉस्पिटल में अच्छी सर्विस अवेल करने के लिए। तो ये सारी बातें ऐसी थीं जिनसे NirmalaSitharaman जी का ध्यान गया इन पे और उन पे इन्होंने इनका ध्यान रखा। इसके अतिरिक्त अगर आप देखेंगे, हमारे यहाँ जो हॉस्पिटल बेड और पेशेंट रेशियो वो बहुत कम है, लगभग वन पॉइंट थ्री पर थाउजेंड है, जो दुनिया में लगभग तीन परसेंट का एवरेज है। तो अभी हमें इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलप करना है। हम सब ने देखा कोविड में नंबर ऑफ बेड्स की कमी पड़ गई थी, वेंटिलेटर्स की कमी पड़ गई थी, ऑक्सीजन की कमी थी, एम्बुलेंसेज की कमी थी, तो उन सब चीज़ों का भी ध्यान रखा गया। हमारे यहाँ doctor nurse ratio per patient बहुत कम है, तो इनके लिए भी हमें मेडिकल कॉलेज चाहिए, रिसर्च चाहिए, मेडिकल एजुकेशन के लिए फंड चाहिए, तो ये सब चीज़ों का भी ध्यान रखा गया है। इसके अतिरिक्त जो हम बात करते हैं कि हॉस्पिटल में रन करने के लिए अगर आपको इक्विपमेंट्स चाहिए, डायग्नोस्टिक्स चाहिए, फार्मा चाहिए, तो इन सब की भी सब्सिडीज होनी चाहिए, जीएसटी रेट्स कम होने चाहिए, या इन पे बहुत सारी दवाइयाँ ऐसी होनी चाहिए जिन पे टैक्स हटाना चाहिए, टैक्स नहीं होना चाहिए। इन सब चीज़ों का भी मुझे लगता है डिटेल्ड रिपोर्ट आएगी तो उसमें भी ध्यान रखना चाहिए। तो ये सब बातें हेल्थ केयर को बूस्ट करने के लिए हैं। हमारी दुनिया में अगर हम बात करें, हेल्थ केयर इंफ्रास्ट्रक्चर हमारा बहुत पुअर है, बट हमारे डॉक्टर्स की क्वालिटी, हमारे नर्सेज की क्वालिटी वर्ल्ड क्लास है। हम लोग दुनिया में किसी से कम नहीं है। तो अगर हम इंफ्रास्ट्रक्चर को प्रमोट करेंगे, डॉक्टर्स को प्रमोट करेंगे, नर्सेज को प्रमोट करेंगे, तो काफ़ी हद तक हम दुनिया में एक पताका लहरा सकते हैं कि हमारा देश मेडिकल शिक्षा में, मेडिकल एजुकेशन में, मेडिकल हेल्थ केयर में भी टॉप पे है। अगर हम बताएं, लगभग जो हमारे 70% जो हॉस्पिटल बेड्स हैं वो इंडिया के टॉप 20 सिटीज़ में ही हैं। मतलब जो हमारी 70% जो पॉपुलेशन रूरल एरिया में रहती है, गांव में रहती है, वहाँ सिर्फ 30% है, और जहाँ हमारी 30% पॉपुलेशन रहती है बड़े-बड़े शहरों में, वहाँ 70% बेड है। तो कितना मिसमैच है। इस मिसमैच को ठीक करने के लिए NirmalaSitharaman जी ने बहुत अच्छा बजट पेश किया है। शायद इससे टायर 2 सिटीज़ में, टायर 3 सिटीज़ में, छोटे गांव कस्बों में हेल्थ क्लिनिक बनेंगे, हॉस्पिटल्स बनेंगे। हमारे यहाँ अभी भी 22% प्राइमरी हेल्थ केयर सेंटर की कमी है, 33% हमारे यहाँ कम्युनिटी हेल्थ केयर जो बड़े लेवल के ब्लॉक लेवल के सेंटर्स होते हैं तहसील लेवल पे, उनकी कमी है। तो इन सब कमी को पूरा करने के लिए बजट बूस्ट देगा। लेकिन अभी भी जो कुछ कमियाँ रह गई हैं वो ये हैं कि अभी जो हमारा जो आयुष्मान भारत की स्कीम है, जो पीएमजेवाई है, उसके रेट्स बहुत कम हैं। अच्छे हॉस्पिटल्स को उस रेट्स में इलाज करना नामुमकिन है, असंभव है। उसमें हम quality health care services provide नहीं कर सकते हैं। तो गवर्नमेंट को चाहिए इन रेट्स को भी रिवीजन करना चाहिए। Even private health insurance companies को भी चाहिए कि उनको अगर अच्छी शिक्षा, अच्छा इलाज देना है, अच्छी क्वालिटी केयर देनी है, तो एट एटलीस्ट कम से कम इन्फ्लेशन रेट्स होते हैं उसके हिसाब से उससे थोड़ा ज़्यादा हमें रेट्स को रिवीजन करना चाहिए। पिछले छः साल से सीजीएचएस रेट्स का भी रिवीजन नहीं हुआ है। तो मैं गवर्नमेंट को रिक्वेस्ट करूंगा, फाइनेंस मिनिस्ट्री को रिक्वेस्ट करूंगा, हेल्थ मिनिस्ट्री को रिक्वेस्ट करूंगा कि इन सब बातों पे भी ध्यान दें। और थैंक यू सो मच, बहुत बहुत बधाइयाँ सभी भारतवासियों को कि हेल्थ केयर में हम लोग एक नया आयाम छूने वाले हैं। Thank you so much.